हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका InterviewClasses में। बात करेंगे आपके english के पेपर के बारे में। class 9th का english का पेपर है, ठीक है, 100 मार्क्स का है, सवा तीन घंटे जिसमें आपको टाइम मिला था, ठीक है ना। ये जयपुर का Original पेपर है, ठीक है, जयपुर ज़िले में जो परीक्षा हुई उसका Original पेपर है, उसका Solution डिस्कशन करेंगे। इससे पहले बाड़मेर में जो एग्ज़ाम हुआ उसका देख चुके हैं हम पेपर, ठीक है ना। और ध्यान रखिए, आपको बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन आपके ज़िले में जिसमें एग्ज़ाम अभी नहीं हुए वहाँ भी ऐसा ही पेपर देखने को मिलेगा, इसी पैटर्न पे इसी टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे आपको। और ध्यान रखिएगा, सारी चीज़ें बार बार रिपीट होएगी, क्योंकि आप जानते हैं कोई क्वेश्चन अगर मान लीजिए कोई चैप्टर है आपके साइंस का मान लेते हैं, कोई क्वेश्चन, क्वेश्चन उसमें इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना, चैप्टर में, ठीक है। मान लीजिए अपने जो कोशिका है वो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर, उसमें जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो तो किसी भी ज़िले में आए इंपॉर्टेंट ही रहने वाले हैं ना। तो कहने का मतलब क्वेश्चन तो रिपीट होने ही है। अगर आप इन पेपर्स की भी प्रैक्टिस कर लेते हैं तो भी आप अच्छा स्कोर कर लेते हैं। तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा कि आपके, आपको अगर सभी पेपर चाहिए तो, ठीक है ना, उनके वीडियो भी आपको मिल जाएंगे Solution के साथ। और साइंस के लिए तो आपके हर चैप्टर के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इसके बाद आपको साइंस का Solution मिल जाएगा, ठीक है ना। साइंस के हर चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के वीडियोस पड़े अपने प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। साइंस के 3-4 मॉडल पेपर अपलोडेड है, उनमें से देख सकते हैं। और जो अपने साइंस का जो पेपर हुआ है एक, एक दो ज़िलों में हुआ, तो उनके मतलब हूबहू क्वेश्चन आए, ठीक है। तो आपकी प्रैक्टिस के लिए बेहतरीन ये प्लेटफॉर्म है, आप यहाँ से तैयारी कर सकते हैं। और english के लिए तो बेस्ट है, ठीक है ना। english, साइंस, मैथ्स, इन तीन सब्जेक्ट के लिए यहाँ बेहतरीन क्वालिटी की आपको हर चीज़ मिलेगी, ठीक है। अभी आपके संस्कृत और एसएसटी उनके लिए प्रयास किया जा रहा है, बाकी हिंदी का कंप्लीट है सब कुछ, ठीक है ना। ये दो सब्जेक्ट के लिए अभी थोड़ी समस्याएं चल रही है, ठीक है ना, क्योंकि ऑफलाइन बैचेज चल रहे हैं जिस वजह से थोड़ा समय कम मिल पाता है, ठीक है ना। अब देखिए इस पैसेज के अंदर आपको क्या था, पैसेज दिया हुआ था, क्वेश्चन के आंसर देने थे, ठीक है ना। अगर इसके Solution की बात करें तो what kind of land is India, तो ये पहला आंसर, पहली लाइन इसका आंसर था, ठीक है ना। India is a land of pilgrims and pilgrimage, ठीक है ना। पिलग्रिम्स मीन्स होता है अपना, अ, तीर्थ यात्री, जो तीर्थ यात्रा करते हैं, और पिलग्रिमेज मतलब तीर्थ स्थल, ठीक है ना। Where are the holy places, ये प्लेसेस कहाँ हैं, तो इसकी जस्ट अगली लाइन इसका आंसर था, ठीक है ना। यहाँ पे सी तक, यहाँ तक आपको लिख देना था, ठीक है, कोई डिफिकल्टी थी नहीं। फिर था who visit these places of pilgrimage, यहाँ पे कौन जाता है, तो एक तो रिलीजियस पीपल तो यहाँ जाते ही हैं, उसके अलावा और कौन जाते हैं, यहाँ पे जो ट्रैवलर आते हैं वो भी जाते हैं, ठीक है, ये इसका आंसर हो जाता। फिर नेक्स्ट है what is the significance of Rameswaram, Rameswaram का क्या सिग्निफिकेंस है, क्या महत्व है, तो इसका सिग्निफिकेंस क्या है कि ये most important pilgrimage centre of the devout Hindu, हिंदुओं के लिए बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट एक सेंटर है पिलग्रिमेज, मतलब धार्मिक यात्रा करने वाले यात्रियों के लिए एक सबसे महत्वपूर्ण जो चार होते हैं, वन ऑफ द फोर, मतलब चार धामों में से एक धाम है, ठीक है ना, ये ध्यान रखना। What is the legend about it, ठीक है ना, तो ये आंसर इसका यहाँ मिल जाएगा। According to the legend it was formed From here that Lord Rama with the help of Hanuman and his monkeys force to build a stone bridge to Lanka, ठीक है ना, ये लिख देंगे। What is its shape, इसका शेप के बारे में क्या है, तो इसके शेप के बारे में आपको यहाँ मिल जाएगा, ये मिल गया, ठीक है। नेक्स्ट है कि tapered end, how is its tapered end, तो ये नेक्स्ट वाला, ठीक है ना, यहाँ तक आप लिख सकते हैं इसका टेपर्ड, ठीक है ना। नेक्स्ट पूछा व्हाट हैपेंड इन 1964, तो यहाँ से लिख सकते हैं आप अनफॉर्चुनेटली धनुषकोडी यहाँ से 64 तक, ठीक है ना, वॉज वॉश्ड अवे, ठीक है। अगला है what are the feature of this bridge, इस ब्रिज के फीचर क्या है, तो इस ब्रिज के फीचर ये हैं, यहाँ पे पड़ा है, ठीक है ना, longest bridge across the open area, ठीक है ना, ये फीचर हो गए। अगला पूछा वन वर्ड ढूंढना था आपको, ये भी बड़ा इजी था, ठीक है ना। अ पर्सन हु ट्रैवल, तो ट्रैवलर हो जाता। अच्छा, travel sacred places as an act of religious devotion, तो उसे हम कहते हैं पिलग्रिम, पिलग्रिम क्या कहते हैं, पिलग्रिम, ठीक है ना। अ, अगला देखिए, जो हमें पहली लाइन में वर्ड मिला था ना पिलग्रिम, ये वाला इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन क्या पूछा कि a structure provided a way over a gap और अदर ऑब्स्टेकल, ऑब्स्टेकल को पार करते हुए एक जो चीज़ होती है उसका नाम क्या है, तो ठीक है ना, इसमें आपको यहाँ मिल जाएगा ब्रिज, ब्रिज लिख सकते हैं, नहीं तो कोई आपके दिमाग में कोई और आता हो तो बताना, क्योंकि अभी मैंने पूरा पैसेज नहीं पढ़ा है, ठीक है। अब देखिए when Mister Jones went a restaurant, ये एक पैसेज है, इसके भी आपको आंसर इसी टाइप से ही देने हैं, ठीक है ना। तो इजीली आप देख सकते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है ना। चलिए देखते हैं नेक्स्ट जो सेकंड पार्ट भी आता है या सेक्शन भी आता है, ध्यान रखिए आपके इंपॉर्टेंट लेटर, एप्लीकेशन जो भी है इंपॉर्टेंट, आपके ईमेल है, जो पैराग्राफ, वो सारे बताए हुए हैं, आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं, ठीक है ना। और बाकी सब्जेक्ट के लिए भी आप विजिट कर सकते हैं चैनल पे, ठीक है। अब यहाँ पे आपको बोला गया है कि आप एक हिस्टोरिकल टूर के बारे में बताने के लिए बोला गया है पिताजी को, ठीक है, परमिशन लेने के लिए बोला गया है, ठीक है। और सेकंड बोला गया है कि आप ये बताइए कि हाउ टू यूज़ कंप्यूटर्स, इनका यूज़ कैसे करें, उसके ऊपर एक ईमेल लिखने को बोला गया है। क्या अरेंज करें, अरेंज करें एक लेक्चर करें, कोई बड़े आदमी को बुलाएँ जो कि ये बताएँ कि कंप्यूटर्स का यूज़ कैसे करें उस पर, ठीक है ना। नेक्स्ट वाला है जिसमें आपको क्या लिखना है, द इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेशन, इसके बारे में लिखिए या तो, या आप पॉल्यूशन के बारे में लिखना है। आपको आउटलाइन दी हुई होती है, इसके अकॉर्डिंग आपको करना होता है, ये सात नंबर का होता है, ठीक है ना। फिर आपको मिलता है जिसमें आपको जो अपने होते हैं डिबेट, या आप कह सकते हैं डायलॉग, डायलॉग इम्पोर्टेंट है, जो होते हैं डायलॉग, कोई भी आपको लिखना ये मुश्किल ज़्यादा काम होता नहीं है, ठीक है ना। लेकिन इसके और में जो आता है वो थोड़ा इंपॉर्टेंट होता है, जिसमें आपको आउटलाइन देके एक स्टोरी लिखनी पड़ती है। स्टोरियाँ जो इंपॉर्टेंट है आपके इस चैनल पे अपलोडेड आप देख सकते हैं, ठीक है। फिर देखिए फिर टेंसेज आते हैं। You always always आते ही सिंपल प्रेजेंट बढ़ते हैं, तो you plural है तो गो का गो आ जाएगा इसमें, ठीक है ना, कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है ना। He dash to me last week, last week simple past आता है तो कम का केम, सेकंड फॉर्म भर देनी है, ठीक है। टेंसेस के वीडियो जाके देखिए, कभी दिक्कत होगी नहीं किसी सेंटेंस में, ठीक है ना। नेक्स्ट वीक आया, नेक्स्ट वीक देखते ही आपने कह दिया आई है तो आई के साथ शैल रिटर्न लिखो या will return return लिखो, दोनों ही करेक्ट है, ठीक है ना। इसमें विल करूँ या फिर शैल करूँ, और दोनों में फर्स्ट फॉर्म रिटर्न ही आनी है, ठीक है ना। अगला है today's arithmetic lesson dash on the addition of proper fraction, तो बी की फॉर्म लिखनी है। बी की फॉर्म टेंसेस में हम बात कर चुके हैं, बी की फॉर्म इज एम आर होती है, तो प्रेजेंट के अंदर इज होगी, तो टुडेज लेसन इज, इसमें आएगा इज, ठीक है ना। अगला देखिए, when I was cleaning my room, जब मैं मेरा कमरा सेम साफ कर रहा था, तो ध्यान दीजिए यहाँ पे व्हेन का कॉन्सेप्ट यूज़ होगा, जहाँ दोनों एक्शन लॉन्ग भी हो सकते हैं, एक लॉन्ग एक शॉर्ट भी हो सकता है। तभी आवाज़ सुनी, तो आवाज़ सुनने का काम शॉर्ट होता है, तो ईयर की सेकंड फॉर्म आएगी heard, H E A R D, heard, ठीक है ना। अगला देखिए, करेक्ट फॉर्म भरनी है, राम एंड मोहन दो लोग हो गए, ठीक है, आर लगा दो, सीधा सा खत्म। इधर और और का रूल क्या कहता है, जो सेकंड नंबर पे आता है उसके अकॉर्डिंग वर्ब आएगी, तो यहाँ पे इस भर दो सीधा सा, ठीक है ना। कैटल, कैटल यानी जानवर होता है, और जानवर ये कैटल सिंगुलर नहीं होता, प्लूरल होता है, तो यहाँ पे वर लगा देंगे आप सीधे से, ठीक है ना। The army of India, army क्योंकि एक ग्रुप है, ध्यान रखिएगा, ये कॉन्सेप्ट आप एक बार देख लीजिए, गलती होने का चांस ही ख़त्म, ठीक है ना। तो द आर्मी सिंगुलरिटी को शो करता है, तो इज आएगा the army of India is very strong, ठीक है। स्लो एंड स्टडी, भले ही एंड लगा हो लेकिन ये यूनिटी को शो करता है, इसलिए यहाँ पे आ गया विंस सिंगुलर, ठीक है ना। अगला प्रश्न देखते हैं, डिटरमाइनर्स, आप वीडियो देख लीजिएगा एक बार चैनल पे जाके, तो दिक्कत का तो बैंड बज जाएगी दिक्कत की, ठीक है ना। देखिए क्या बोला है, my stomach ache because because I have eaten too much, यहाँ पे क्या आएगा, टू मच एप्पल्स, बहुत ज़्यादा एप्पल्स खा लिए मैंने, टू मच एप्पल्स, ठीक है ना। टू मैनी नहीं, इनफ नहीं, सम नहीं, ठीक है ना। तो टू सम, ये सम नहीं होगा इसमें, ठीक है ना, मच होगा। Please give me dash milk more milk, ठीक है ना। तो यहाँ पॉजिटिव सेंस में है और मिल्क को नहीं गिन सकते, तो please give me some more milk, तो यहाँ पे सम आएगा, ठीक है ना, ध्यान रखना। और जब भी जो भी आपके नेक्स्ट एग्ज़ाम हो उसका आप जो फ़ोटो है वो अपने जो एक व्हाट्सएप नंबर है eight double zero three four one two four double eight, इस नंबर पे आप जो भी आपका पेपर हो आप इस नंबर पे व्हाट्सएप कर दें। अगर आपने कल कोई एग्ज़ाम दिया है, चाहे आपके मैथ्स का हो, हिंदी का हो, जो भी हो, आप इस नंबर पे फ़ोटो ज़रूर भेज दें, ठीक है ना, ताकि उस पर वीडियो बना के बाकी लोगों को भी हेल्प हो सके, ठीक है ना। तो ये रिक्वेस्ट रहेगी आपकी कि आप इस नंबर पे, ये सिर्फ व्हाट्सएप यूज़ करने के लिए है, सिर्फ आप इस पर वो फ़ोटो भेज दीजिएगा, ठीक है ना, इतनी मेहरबानी करिएगा। चलिए देखते हैं आगे क्या है कि Very dash people excel in life, ठीक है ना, तो वेरी वेरी क्योंकि पीपल आ गया काउंटेबल है तो मच का चांस खत्म, ठीक है ना। वेरी सम, सम लग नहीं सकता वेरी के साथ, वेरी फ्यू पीपल, ठीक है ना। अगला देखिए डोंट नेगेटिव सेंटेंस है, more of that ice cream, ठीक है ना, तो एनी इसमें हो जाएगा करेक्ट एकदम। अगला देखिए he is best, best superlative degree आ रहा है तो द बनना ही बनना है इसमें, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सूटेबल प्रीपोजिशन फिल करनी है डाई के साथ, ध्यान रखिए ये सेम वर्ड आपने जो पहले पेपर हुआ उसके अंदर सेम वर्ड मिला है और इसको हमने डिस्कस भी किया है, तो कहने का मतलब जो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है वो तो आपके छूट ही नहीं रहे हैं, आप चिंता किस बात की कर रहे हैं, ठीक है ना। हर हस्बैंड केम, तो इसमें डाइड क्या होगा, डाइड ऑफ, ठीक है ना, ऑफ आएगा इसमें, ध्यान रखिएगा। सीता डाइड ऑफ कैंसर, ठीक है, फ्रॉम नहीं आएगा। हर हस्बैंड केम, अब देखिए जब भी केम अगर आर्टिकल नहीं होता ना, ए नहीं होता ना, केम बाई कार होता, लेकिन यहाँ पे क्या है, केम इन अ कार, ठीक है ना, her husband came in a car, in a truck, in a train, ठीक है, या by car, by train, by article नहीं होता, सीधा बाई से लगता है, ठीक है ना, ये हम बात कर चुके हैं। She did not agree dash me, तो she did not agree with me, तो यहाँ पे विद आएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, we travelled Ajmer to Udaipur, we travelled Ajmer to Udaipur, तो यहाँ पे फ्रॉम आएगा क्योंकि एक जगह से आप दूसरी जगह की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। अगला देखिए ही जंप्ड, जाहिर सी बात है जंप करके जगह चेंज की है, सेम क्वेश्चन है, डिटो रिपीट हो रहा है बस, जंप्ड इनटू, ठीक है ना। अगला आपको दे रखा है, ये हम डिस्कस कर चुके हैं अपने पेपर्स में, ठीक है ना, बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं इसके बारे में, इधर तो बात करने का कोई मतलब नहीं है क्योंकि बहुत ईजी है, ठीक है ना। आ, क्यों? क्योंकि देखो इसमें क्वेश्चन पढ़ने की ज़रूरत नहीं। A place surrounded by water, तो आइलैंड बोल देंगे, इनबोर्न का इननेट हो जाएगा, ठीक है ना। ये वर्ड तो मतलब इतने बार पढ़े हुए हैं क्योंकि हमने ये कर चुके हैं अपने मॉडल पेपर में, ठीक है ना। अगला देखते हैं, फिर आपसे क्वेश्चन पूछे गए हैं, ध्यान रखिए आपके लिए जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उनको पढ़िए बस, उनमें से पांच क्वेश्चन यहाँ अभी दिख रहे हैं मुझे, ठीक है ना। ये केजिया वाला हम उसमें कर चुके हैं, संतोष यादव का जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो कर चुके हैं, ठीक है ना। और मार्गी और टॉमी किस प्रकार के टीचर से पढ़ते थे, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट था, कर चुके हैं हम, ठीक है ना। एवलिन ग्लेनी कैसे म्यूजिक सुनती थी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के अंदर आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएगी। और जो आपके एक्सप्लेनेशन जो स्टेंजा है रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट, इसमें जो इंपॉर्टेंट आपके डाले हुए हैं उनको आप देख लीजिएगा, और उधर से ये चीज़ आई हुई है तो उससे बाहर कुछ आना है नहीं, ठीक है ना। तो इस प्रकार का ये आपका सिंपल सा पेपर है, बेधड़क होके पेपर दीजिए, आराम से दीजिए। आपको कोई दिक्कत आती है तो कमेंट सेक्शन में पूछिए, सारे सब्जेक्ट की अच्छी तैयारी करवाई जा रही है आपके, ठीक है ना। ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप मार्क कर सकते हैं, क्योंकि जिन जिलों में ये एग्ज़ाम हो चुका है वो बेफिक्र हैं english से, ठीक है ना, उनको बाकी सब्जेक्ट की टेंशन है।
और आपके जिनके होना है English का पेपर उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट पेपर है, ठीक है ना। अगर आपको और भी पेपर चाहिए तो जल्दी ही आपको पेपर मिलेंगे जिससे आपकी बेहतरीन तैयारी हो सके। इन क्वेश्चन को मार्क करते रहिए ताकि इन्हीं को याद करें आप, क्योंकि यही क्वेश्चन घूम घूम के आने वाले हैं। पिछला जो पेपर हुआ एक हमने अपलोड किया और अपने तीन मॉडल पेपर पहले से अपलोडेड हैं, उन सब में ये क्वेश्चन बार बार आ रहे हैं बस। और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डाले हैं उनमें भी यही क्वेश्चन आ रहे हैं, तो इनको अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो को लाइक करना नहीं भूलें, ठीक है। जय हिंद, जय भारत।